दिल्ली में हुई हिंसा के लिए कई राजनेताओं के बयानों को लोगों को उकसाने के लिए जिम्मदार माना क्या जिसमें बीजिपी नेता कपल मिश्रा और परवेश वर्मा समीत कई नेताओं के नाम शामिल है इसी बीच सोशल मीरिया पर एक महिला के वीडियो जम कर फाइरल हो रहे हैं जिसमें एक महिला खुद को रागिनी तिवारी उर्फ जान की बहन बता रही है और उस महिला को दिल्ली के मोजपुर में दंगा भड़काने का तोशी माना जा रहा है दरसल रागिनी तिवारी ने 23 और 24 फरवरी को मोजपुर में माहौल बिगारने की कोशिश की और लगातार भड़काओ बाते की वो लगातार फेस्बुक लाइब कर रही थी और भड़काओ भाशन दे रही थी फेस्बुक लाइब में साफ दिखाई दे रहा है कि रागिनी भीड को भड़का रही है और सड़क जाम करने की कोशिश कर रही है रागिनी दिवारी ने फेस्बुक लाइब पर प्रदर्शन कारियों पर लाठी चार्ज की मांग की और कहा कि मोदी जी तुम लट बजाओ हम तुम्हारे साथ है मोटे मोटे लट बजाओ हम तुम्हारे साथ है रागिनी तिवारी यही नहीं रुकी जब पत्थर बाजी शुरू हुई तो रागिनी ने फिर फेस्बुक लाइब किया और कहा कि मोदी जी ये देखिए पत्थर बाज कितने पत्थर बरसा रहे हैं साथ ही रागिनी ने दिल्ली पुलस पर भी कई आरोप लगा है बढक है लुक शुरूबबग ने एकशन नहीं लिए ना तो जादा पूलीさ वाले सबस्ते यह वरत पिला टलाइए अब तब पुलिस बुलाई नहीं, CRPF से चारोतरब नकाबंदी नहीं कराई, ये दिली पुलिस की रवईया है, ये CRPF पुलिस की रवईया है, भाईव बहनों मरना तो हैं, ये धरती मांग रही बलिदान, आयोध्या करती है अखुवान, जिस तरह उस तरह ये दिली करती है अगर रागनी तिवारी की फेस्बुक प्रोफाइल को देखें तो कई भड़काओ पोस्ट और वीडियोज दिखाई देते हैं, इतना कुछ करने के बाद भी रागनी आभी तक दिली पुलिस की गिरफ्त से बाहर है, आपको बता दें कि रागनी तिवारी की फेस्बुक प की रहने वाली है और उसने बिहार युनिवरसिटी से बी एपी किया हुआ है, निउस्टेस की एप झाई देन की अई Architect Day